Hello everyone, welcome back to GDC eTutor YouTube channel. Students, ये थंबनेल देख के आपको समझ में आ ही गया होगा कि आज का हमारा टॉपिक क्या रहने जा रहा है। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा डिमांडिंग टॉपिक है। सर, Pharmacology को कैसे पढ़ें जिससे हम D Pharm Exit Exam के लिए इसे अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सकें। क्या पढ़ना है Pharmacology में, Pharmacology पढ़ते समय किस किस तरीके का परेशानी आपके सामने आता है, क्या हमें याद करने में प्रॉब्लम जाता है, जैसे ड्रग क्लासिफिकेशन हो गया, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो गया, और ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो हमें Pharmacology को पढ़ते समय प्रॉब्लम आता है, या अगर हम पढ़ भी लेते हैं तो एग्जाम टाइम में भूल जाते हैं। क्वेश्चन आता है सर, क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं ऑप्शन ए में, ऑप्शन बी में। तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं आपके सामने, मैं इन सभी को समझता हूं और इसीलिए मैंने डेडिकेटली इस वीडियो को Pharmacology के लिए ही डिजाइन किया है, जिसमें अपन पूरा डिटेल में बात करेंगे कि Pharmacology के अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं, कौन-कौन सा किताब आपको फॉलो करना है, क्या समस्या आता है आपको Pharmacology को याद करने में, इसे पढ़ने में, इसके कॉन्सेप्ट को समझने में, और इसका समाधान, क्या प्रॉब्लम है और कैसे आपको सॉल्यूशन लाना है। साथ ही साथ आपको एक स्ट्रेटजी भी बताऊंगा, आपको एक पर्टिकुलर शेड्यूल भी यहां पर फॉलो करना है कि कैसे आपको ये सारी चीजें कंप्लीट करनी है। रही बात एमसीक्यूज की, एमसीक्यूज कहां से करें, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको एमसीक्यूज करना, एमसीक्यूज का प्रैक्टिस करना, तो ये भी मैं आपको बताने जा रहा हूं और बहुत सारे कंटेंट्स भी यहां पर आपको प्रोवाइड करवाऊंगा जिससे आपका प्रिपरेशन Pharmacology के लिए बहुत अच्छे तरीके से हो सके। और ऐसे ही करते हुए हम सभी सब्जेक्ट्स को डिटेल करेंगे। कुल मिलाकर आठ सब्जेक्ट हैं एग्जिट एग्जामिनेशन के लिए, तो कोशिश रहेगी आठ अलग-अलग वीडियोस आपके लिए प्रोवाइड करवा दूं जिसमें पर्टिकुलरली हर सब्जेक्ट की अपन बात करेंगे। ठीक है, Pharmacology, pharmaceutics, pharmacognosy and basically hospital and clinical pharmacy, ये चार subjects exit exam point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इन पर आपको खास ध्यान रखने की जरूरत है। पहले इन्हें कवर करेंगे और बाकी फोर सब्जेक्ट्स आगे अपन देखेंगे। यहाँ पर बात करते हैं Pharmacology के लिए, तो सबसे पहले बढ़ते हैं कौन-कौन से टॉपिक्स जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है Pharmacology में। अच्छा देखिएगा जरा थोड़ा सा गौर करेंगे, आप किसी भी एग्जामिनेशन में बैठते हो, Pharmacology के जो चौदह सब्जेक्ट हैं अकॉर्डिंग टू केडीटी की बुक, तो इन चौदह चैप्टर्स से हर एक चैप्टर से कहीं ना कहीं क्वेश्चन कवर अप हो ही जाता है, क्योंकि Pharmacology Exit Exam में बहुत अच्छा वेटेज रखने वाला है। इससे नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको बाकी सब्जेक्ट के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे।
तो यहाँ पर आपको देखिएगा ये सभी टॉपिक्स मैंने यहाँ पर आपके लिए सभी टॉपिक्स लिखे हैं, कुल मिलाकर चौदह चैप्टर चौदह टॉपिक्स यहाँ पर लिखा गया है। लेकिन अब इसमें से भी अपन हाईलाइट करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट पर, ठीक है। इंपॉर्टेंट तो सभी हैं, आपको पढ़ना तो सबको पड़ेगा, भले ही आप यहाँ पर अकॉर्डिंग टू द वेटेज आप इससे कम ज्यादा कर सकते हैं। जैसे कोई कोई से टॉपिक्स जैसे Pharmacology बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप इस पर खास ध्यान दें। बाकी कोई कोई से टॉपिक्स जैसे पीएनएस छोटा है, नहीं भी पढ़ोगे तो भी चलेगा, लेकिन हल्का सा आपको उसको रिवाइज कर लेना है, एटलीस्ट उसका ड्रग क्लासिफिकेशन मैकेनिज्म तो याद कर ही सकते हो, ठीक है। चलिए अब यहां पर बढ़ते हैं, इन्हें भी हाईलाइट करते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट की अपन बात करें, जैसे यहां पर सबसे पहला बताया जनरल Pharmacology. भैया Pharmacology अगर पढ़ोगे तो जनरल Pharmacology से क्वेश्चन ना आए वो एग्जाम कोई काम का नहीं। जनरल Pharmacology से क्वेश्चन आना है तय है, किसी भी एग्जामिनेशन में बैठो, जीपैट जैसे एग्जाम में पांच पांच क्वेश्चन आते हैं जनरल Pharmacology से। तो जनरल Pharmacology इसमें भी आपका क्या क्या इंपॉर्टेंट बन सकता है, क्लिनिकल ट्रायल्स हो सकता है, डायनेमिक्स, फार्माकोकाइनेटिक्स आ रहा है, एडवर्स ड्रग रिएक्शन, ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक बनेगा। कुल मिलाकर दो से तीन क्वेश्चन तो मैं मान कर चलता हूं, तो जनरल Pharmacology बिल्कुल भी स्किप करने का कोशिश मत करना। Drug acting on autonomic nervous system, जी हाँ एएनएस, एक से दो क्वेश्चन आपका यहां से देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ऑटोकोइड्स एंड रिलेटेड ड्रग्स, एक क्वेश्चन मानकर चलो। रेस्पिरेटरी सिस्टम, एक क्वेश्चन, हल्का हल्का है, स्किप भी कर सकते हो, कुछ मात्रा में स्किप कर सकते हैं। हार्मोन एंड रिलेटेड ड्रग्स, जी हाँ ये भी एक से दो क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए बन जाएगा। और ड्रग एक्टिंग ऑन पीएनएस छोड़ भी दीजिएगा, चल जाएगा, लेकिन एक क्वेश्चन के लिए तौर पर आप कम से कम क्लासिफिकेशन तो देख ही सकते हैं। CNS, drug acting on central nervous system, भूल से भी मत छोड़ना, यहां से क्वेश्चन निकलता ही है। चलो यहां पर हाईलाइट करता हूं, जनरल Pharmacology हो गया, ठीक है, नोट कर लेना। एएनएस हो गया आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, आ गया central nervous system most important, ठीक है, इन पर ध्यान रखना, हार्मोन एंड रिलेटेड ड्रग्स। तो कुल मिलाकर सात में से निकाल दिया मैंने यहाँ पर चार टॉपिक। इन चार टॉपिक पर तो मेन फोकस करना, बाकी भी आपको करना है, लेकिन आप चाहो तो कुछ कम भी यहाँ पर फोकस कर सकते हैं, लेकिन इन चार टॉपिक्स को गल, गलती से भी मत भूलना, स्किप मत करना। चलिए अगला देखते हैं, यहाँ पर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, Pharmacology है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है, आंख बंद करके बोल रहा हूं कि क्वेश्चन आना है, तय है, हाइपरटेंशन से क्वेश्चन निकलेगा। ऐसे बहुत सी चीजें, सीएचएफ वाले ड्रग्स, ऐसे बहुत से क्वेश्चन भैया। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम तो बिल्कुल भी मत छोड़िएगा, दो से तीन या चार क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकता है। किडनी, किडनी मतलब डायूरेटिक्स, डायूरेटिक्स तो इंपॉर्टेंट बनता ही बनता है। डायूरेटिक्स में पढ़ने लायक कोई ज्यादा खास नहीं है, सिंपल आपको क्लासिफिकेशन याद करना है और एक आपको मैकेनिज्म याद करेंगे नेफ्रॉन का, तो आपको चारों साइट और उसके सभी ड्रग्स आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। ब्लड एंड रिलेटेड, अ, ड्रग्स या ब्लड फॉर्मुलेशन में काम करने वाले ड्रग्स यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। ये भी आपके लिए एक आध क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट बनता है। जीआईटी एक आध क्वेश्चन बन सकता है। एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स गलती से, गलती से भी स्किप नहीं करना है। कीमोथेरेपी, ठीक है, एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स ये आपको मिस बिल्कुल भी नहीं करना है। जिस तरीके से जनरल Pharmacology इंपॉर्टेंट है, ये भी वैसा ही इंपॉर्टेंट है। दो से तीन क्वेश्चन मार्क करता हूं। कीमोथेरेपी ऑफ नियोप्लास्टिक यानी anti cancer drugs, anti cancer drugs भी आप मानकर चलिए एक से दो, भले एक से दो है लेकिन ये ऐसा है कि एंटी कैंसर से क्वेश्चन निकलता ही है। मिसलेनियस एक बार आप भले स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, यहाँ पर अपन बात करते हैं, इन्हें हाईलाइट करें, सबसे इंपॉर्टेंट कौन-कौन से होने जा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो गया आपका कार्डियोवास्कुलर ड्रग्स, ठीक है, कार्डियोवास्कुलर ड्रग्स। और इसके बाद बात करते हैं अपन एंटी माइक्रोबियल और कीमोथेरेपी, और आगे यहाँ पर किडनी। तो इन पर आपका मेन पकड़ होना चाहिए, इससे बिल्कुल भी आप मिस मत करना। मिसलेनियस में जैसे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स हैं, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, एक आध क्वेश्चन वहां से आपको मिल सकता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इस पर आपको मेन फोकस करने की जरूरत है। जब भी पढ़ोगे माइंड सेट रख लेना, जब भी इसे पढ़ोगे तो इन सभी चैप्टर्स के पूरे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए, तब जाकर आपको अच्छा खासा नंबर या तब जाकर आप एक अच्छा खासा यहाँ से निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं कौन-कौन से रेफरेंस बुक हैं जिसका अधिकतर यूज किया जाता है। तो केडी त्रिपाठी नो डाउट, ठीक है, हर एक स्टूडेंट Pharmacology को केडी त्रिपाठी से ही पढ़ता है पहला बुक। दूसरा आप ये भी देख सकते हैं स्पर्श गुप्ता की रिव्यू ऑफ Pharmacology, और इसके बाद तीसरा self assessment of review and review of Pharmacology, ठीक है, ये आ जा रहा है अरविंद अरोरा। तो अधिकतर बच्चे Pharmacology के लिए केडी त्रिपाठी ही यूज करते हैं, सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। अगर आप केडी से चल रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला, आप चाहें तो और सिंप्लीफाइड वे पर भी ये कर सकते हैं। अभी तो आपने रेफरेंस किताब के बारे में देखा, अब देखिए ये जो किताब आपको दो बोर्ड में देखने को मिल रही है, इसमें एक है कलर्ड बुक थ्योरी बुक और दूसरी है पूरी तरीके से कलर्ड ऑब्जेक्टिव की बुक। एक में आप थ्योरी पढ़ोगे, कॉन्सेप्ट क्या है इसके पीछे का, एक में आप थ्योरी पढ़ोगे और एक में आपको उसी के एमसीक्यूज देखने हैं। टॉपिक वाइज आपने थ्योरी पढ़ा तो टॉपिक वाइज आपको एमसीक्यू भी देखना है, ठीक है। अब इन किताबों को कैसे बनाया गया है, वही जो आप अभी केडीटी की किताब देखे, जो तीन रेफरेंस किताब आपने देखा, उन सभी किताबों को पढ़कर उनके जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके एग्जिट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे उन सभी को वहाँ से एक्सट्रैक्ट करके यहाँ पर डिजाइन किया गया, यहाँ पर हाईलाइट किया गया है, चार्ट्स एंड टेबल के फॉर्म पर यहाँ पर समझाया गया है ताकि आपके लिए बहुत आसान बन सके। ठीक है, तो ये किताब आप GDC CLASSES APP से जाकर परचेस कर सकते हैं। आपको यहाँ पर प्राइजेस देखने को मिल जाएँगे। ठीक है, बहुत ही मिनिमम डिस्काउंटेड प्राइस में आज के डेट पर अवेलेबल हैं, तो आप ये जाकर एक बार जरूर से चेक कर लेंगे। एक है कलर्ड, एक थ्योरी बुक और एक है पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिव बुक। ठीक है, अगला देख लेंगे आप सिंपली इस किताब को भी एक बार जाकर देख सकते हैं जो बिल्कुल, अ, GDC के एक्सपर्ट्स के द्वारा बनाया गया है। Pharmacology जो आपका डी फार्मेसी में आपका सब्जेक्ट है, इस पूरे सब्जेक्ट के हर एक चैप्टर्स को यहाँ पर इजी लैंग्वेज में इस किताब में समझाया गया है। तो आप, अगर आपको डिप्लोमा में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाना है, मार्क्स लाना है, तो उसके लिए भी आप इस किताब को फॉलो कर सकते हो। ये पूरी तरीके से थ्योरी बुक है यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट आपको कौन-कौन से परेशानियां आती हैं, मेन तो यही है कि सर Pharmacology पढ़ने में कहां-कहां पर परेशानी आता है, तो बताइएगा सबसे मेजर प्रॉब्लम कहां पर आता है। ड्रग क्लासिफिकेशन, अगर मैं नहीं भी बोलूं तो कम से कम अगर मैं वोटिंग भी करवाता हूं तो 100 में से पंचानवे प्रतिशत स्टूडेंट का आंसर होगा कि सर ड्रग क्लासिफिकेशन याद तो कर लेते हैं लेकिन हमेशा रिमेंबर करने में परेशानी होता है, कौन सा ड्रग किस कैटेगरी में है ये याद करने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है, भूल जाते हैं। ये आपका पॉइंट है मेन। अगला, कई स्टूडेंट्स को क्या होता है, ड्रग का नाम भी याद नहीं हो पाता, नाम याद करने में ही परेशानी हो जाता है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन याद नहीं हो पाता, सर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कैसे करें, भूल जाते हैं, पढ़ तो लेते हैं लेकिन एक समय बाद भूल जाते हैं। डोज की भी बात कर लेते हैं, कई बार डोज वाली चीजें, हालाँकि डोज वाली चीजें तो बहुत कम ही होती हैं, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जनरल Pharmacology के कॉन्सेप्ट, फार्माकोकाइनेटिक क्या है, फार्माकोडायनेमिक क्या है, कौन-कौन से फेजेस है क्लिनिकल ट्रायल्स के, ये सारी चीजें याद करने में परेशानी होता है। एडवर्स ड्रग रिएक्शन, कौन सा ड्रग है, किस तरीके का वो सिंड्रोम शो कर रहा है, रेड मैन सिंड्रोम किसके कारण शो हो रहा है, ग्रे बेबी सिंड्रोम कैसे आ रहा है, ठीक है, ये जो सिंड्रोम वाले क्वेश्चंस हैं, जो किसी ड्रग का स्पेसिफिक जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन है, ये याद करने में प्रॉब्लम जाता है। और यकीन मानिए क्वेश्चन यहीं से आता है। क्लासिफिकेशन पूछ देता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पूछ दिया जाता है, सिंड्रोम पूछ दिया जाता है। ठीक है, जनरल Pharmacology के बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं, यहीं पर बच्चे फंस जाते हैं, अधिकतर परेशानी यहीं पर जाता है। अब देखते हैं इसका समाधान कैसे करें। इसके समाधान करने के लिए सिंपली मैं आपको बता देना चाहता हूं, जैसे क्लासिफिकेशन याद करना है, क्लासिफिकेशन अगर आपको रटना है, अगर पूरा याद करना है, रट्टा तो लगाना पड़ेगा, रट लो, रट लो पूरा, क्योंकि ये चीजें ऐसी हैं कि समझना तो है ही, लेकिन समझना वाला कॉन्सेप्ट कम ही रहता है, रटने वाला कॉन्सेप्ट ज्यादा रहता है।
सीधी सी बात बोलूंगा, रटना है तो रटना है। जनरल फार्म, अ, आपके यहाँ पर अगर मैं ड्रग क्लासिफिकेशन की बात करता हूं तो हर एक ड्रग आपको यहाँ पर रटने की जरूरत है, लेकिन रटिए भी ऐसा कि थोड़ा समझ कर रटिएगा, ठीक है। रटते समय आपको कैसे करना है, कौन सा कॉन्सेप्ट लगाओगे जिससे आपको ये याद हो जाएगा प्रॉपर तरीके से, तो क्या करना है, यहां आपको अपने लिए ऐसा माहौल बनाना पड़ेगा। ये माहौल होना चाहिए आप सभी के पास। आपका जो स्टडी रूम है वो इस तरीके से दिखना चाहिए। इसका मतलब समझ रहे हो, यहां पर इस बंदे ने क्या किया है, Pharmacology में जितने भी क्लास हैं स्टार्ट किया एएनएस से एंड किया पूरे, अ, कैंसर तक। वहां पर इस बंदे ने क्या किया, एएनएस से लेकर सभी स-, पूरा कैंसर तक जितने भी ड्रग क्लासिफिकेशन है उसे इसने चार्ट लिया। चार्ट पेपर आता है, हम स्टेशनरी शॉप में मिल जाएगा पांच रुपए दस रुपए का। चार्ट पेपर में पूरा लिखा एएनएस, हर एक कैटेगरी लिखा, ठीक है, रिवर्सिबल इरिवर्सिबल, ठीक है, सारे ड्रग्स के बारे में। और ध्यान रखना किसी से लिखवाना नहीं है, अपने से खुद से करना है। मैं बता रहा हूं गारंटी, एक से दो दिन का समय लगेगा, एक से दो दिन का आपको समय लगेगा। चौदह के चौदह चैप्टर्स, इनके सभी ड्रग्स को आप अपने हाथ से लिखोगे। ग्लिटर पेन ले लो, चमकीले पेन बहुत सारे आते हैं, इस, इस, आपके स्केच पेन आते हैं, ऐसे बहुत सारे डिजाइनर पेन्स आते हैं, उन सभी पेन को ले लो, मार्केट से जाओ, आज ही जाओ, खरीद कर लाओ, थोड़ा सा खर्चा करो, लेकर आओ और एकदम सुंदर अक्षरों में लिखो। ऐसा लिखो कि उसको देख के आपको पढ़ने का मन कर जाए। तो अच्छे से हेडिंग लिखो, ड्रग एक्टिंग ऑन एएनएस। चलिए ये आ गया पैरासिम्पैथेटिक, ये आ गया सिंपैथोमाइमेटिक, ये सिंपैथोलाइटिक। ऐसे करते हुए आप पूरे यहां पर उसका चार्ट बनाओगे हाथ, और हर एक ड्रग को अपने हाथ से लिखना, हर एक ड्रग को हाथ से लिखना, किसी से करवाना मत, क्योंकि जितना आप, आप लिखोगे तो आपको याद होगा कि आपने कहां पर क्या किया है, कैसा किया है। तो ऐसा पूरा लिखो, भले आपके पास केडीटी की बुक है, भले आपके पास क्लासिफिकेशन की बुक है, लेकिन लिखो। यही एकमात्र तरीका है ड्रग याद करने का। चलिए आपने लिख लिया, मानकर चलो आपने चौदह चार्ट पेपर रेडी कर लिया, तेरह ही चार्ट पेपर रेडी कर लिया। अब आपको क्या करना है, अपने घर में अपने लिए एक रूम सेपरेट करवाओ, घर में बोलकर एक रूम सेपरेट करवाओ, और ये आपका स्टडी टेबल हुआ, इसके सामने यहां इधर वाले दीवार, इधर वाले दीवार, हर जगह आपको ड्रग क्लासिफिकेशन दिखना चाहिए। हर जगह स्टार्टिंग से लगाओ, एएनएस से लेते हुए एक साइड घूमे और पूरा कैंसर में खत्म।
अगर ये कर गए ना, अगर ये कर गए, गारंटी बता रहा हूं आपको हर एक ड्रग मुंह जबानी याद होगा, एक एक ड्रग आपको मुंह जबानी याद होगा। और कोशिश करना चार्ट पेपर के किनारे में जगह बचाना, चार्ट पेपर के किनारे में जगह बचाना। मैं अपने हॉस्टल डे की ही बात करता हूं, जब मैं भी था हॉस्टल में, मेरे साथ भी यही, मैं भी यही करता था। मैंने दो दिन तीन दिन का समय लगाया, पूरे दीवार में चार्ट पेपर लगा दिया, सिर्फ मुश्किल से पंद्रह मिनट बीस मिनट में देखता था हर दिन। शाम की टाइम होती थी, चाय पीते पीते, चाय पीते पीते हर दिन एक एक क्लासिफिकेशन, हर दिन एक क्लासिफिकेशन, ऐसा पंद्रह पंद्रह मिनट बीस बीस मिनट जब एक एक क्लासिफिकेशन देखोगे ना, वो चीजें आपको दिमाग में बैठ जाएंगी। अब ऐसा तो नहीं है कि हर दिन ऐसे बस बैठ के देख रहे हैं, देख रहे हैं, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी तो लगाओगे, थोड़ा सा याद करने का कोशिश भी तो करोगे कि कौन सा ड्रग है, और वहां पर ट्रिक बनाने की कोशिश करोगे। कोशिश करना हर एक चार्ट टेबल में, हर एक चार्ट पेपर में किनारे में जगह छोड़ना नोट्स बनाने के लिए। अगर जो भी वहां से आपको रिलेटेड लिख रहा है यहाँ पर लिख जाओ। छोटे-छोटे आपको मार्केट में मिल जाएंगे छोटे-छोटे स्टिकी नोट्स, स्टिकी नोट्स में जो आ रहा है किसी भी तरीके का, अगर आप वहां पर अपने लिए एक ट्रिक बना सकते हो तो ट्रिक बना लेना, वहां पर लिख लेना। मैंने अपने समय में बहुत ट्रिक बनाए Pharmacology के लिए। आप टेकम बोलता था तो पूरे एंटी कैंसर ड्रग्स याद हो जाते थे, ठीक है। टी का कप साइकिल पर पूरे आपको यहाँ पर अमाइनो ग्लाइकोसाइड्स याद हो जाएंगे। ऐसे बहुत सारे ट्रिक हैं, बहुत सारे ऐसे ट्रिक हैं। एक, एक ही बस अपने, अपने गाना बनाया और पूरा का पूरा वो चैप्टर ही कंप्लीट हो गया। ऐसे याद करना, ट्रिक लगाना, ठीक है। चलो ये आपको समझ में आ जाएगा, ये करना ड्रग क्लासिफिकेशन के लिए। अच्छा, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के लिए क्या करना है? मैकेनिज्म ऑफ एक्शन मैं बताऊं, अगर आपने ड्रग क्लासिफिकेशन पढ़ लिया ना तो 80% मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्लियर हो जाएगा। कैसे बताओ? अगर, अगर मैं बात करता हूं ड्रग्स एक्टिंग ऑन हाइपरटेंशन, ठीक है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, ठीक है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर बोल रहे हैं, अल्फा ब्लॉकर, बीटा ब्लॉकर बोल रहे हैं, तो भैया ड्रग तो क्लासिफिकेशन में है, कैटेगरी में तो ड्रग का नाम है, तो उसके स्टार्टिंग में तो बोल दिया ना कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, आपका मैकेनिज्म क्लियर, सीधी सी बात। ज्यादा आपको मेहनत करने का जरूरत ही नहीं है। क्लासिफिकेशन पढ़ोगे तो 80 से 90% मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आपको याद हो जाएगा। बस ध्यान रखना इधर का उधर मत कर देना, अल्फा ब्लॉकर में बीटा ब्लॉकर लगा के मत आना, ठीक है। चलो सफिक्स प्रीफिक्स पर खास ध्यान रखना। लॉल है लास्ट में, लॉल है मतलब बीटा ब्लॉकर, ठीक है, लगाते हुए चलना। चलिए इसके बाद क्या करना है, ग्रुप डिस्कशन करना है। जहां पर जिस टॉपिक पर आपको डाउट जा रहा है, सर ये नहीं समझ आ रहा, परेशान हो रहे हैं, चलो कोई दिक्कत नहीं, ग्रुप डिस्कशन करो, उस टॉपिक को छेड़ो वहां पर। क्योंकि देखिए क्या होता है, मानकर चलो आपने एक कॉन्सेप्ट से पढ़ा, ठीक है, और वो आप कहीं ना कहीं गलत हो रहे हो। जब आप ग्रुप डिस्कशन करोगे ना तो पांचों उंगलियां सेम नहीं होती, सबका अलग-अलग ओपिनियन रहता है। वहां सब अपना अपना जब कॉन्सेप्ट बताएंगे तो उस कॉन्सेप्ट से आपको एक निष्कर्ष निकलेगा, हाँ अब मैं जो सोच रहा था उससे अपोजिट हो सकता है और ये चीजें निकल कर आ रही हैं। ठीक है, तो कोशिश करना एक ऐसा हेल्दी एनवायरनमेंट अपने साथ बनाना, एक ऐसा फ्रेंड सर्कल अपने आसपास बनाना जो आपके लिए सपोर्टिव रहे, जो आपको हेल्प करें, सिर्फ मजाक मस्ती नहीं, पढ़ने लिखने में भी आपका साथ देंगे। ऐसे फ्रेंड जरूर से बनाना और लिस्ट आउट करना प्रोडक्ट्स को, ठीक है, हर जगह के प्रोडक्ट्स को जरूर से लिस्ट आउट करके रखना। वही जब आप Pharmacology का क्लासिफिकेशन बनाओगे वहां पर प्रोडक्ट को हाईलाइट कर लेना, ग्लिटर ले लेना, हाईलाइटर ले लेना, हाईलाइट करके रखना। ठीक है, ड्रग इंटरेक्शन आपको याद करने की जरूरत है। छोटे-छोटे नोट्स, नोट्स आप बनाने की जरूरत भी नहीं है, चाहो तो आप छोटे-छोटे नोट्स अपने साथ रख सकते हैं। जैसे जो किरीटी की जो क्लासिफिकेशन वाली जो बुक आती है उसको आप अपने साथ रेगुलर लेकर चलना। कॉलेज जाते हो रेगुलर लेकर जाओ, मानकर चलो कहीं ट्रैवल कर रहे हो लेकर जाओ, जहां पर खाली समय मिल रहा है एक बार पलट के देख लो। ठीक है, देखो मार्क्स अच्छा लाना है, अच्छे करना है तो थोड़ा तो कंफर्ट जोन से हटना ही पड़ेगा। ठीक है, डेली रिवीजन करना है आपको क्लासिफिकेशन का। अब ये सारी चीजें तो हो गई, इनके बाद सबसे मेजर आता है एमसीक्यूज, क्योंकि आपको क्या मिलेगा यहां पर एग्जिट एग्जाम में एमसीक्यू मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है सर हम एमसीक्यू कहां से प्रैक्टिस करें, कहां से इतने सारे क्वेश्चंस लेकर आए जिससे हमारा स्टार्टिंग से लेकर स्टार्टिंग चैप्टर 1 से लेकर लास्ट के सभी चैप्टर्स हमारे क्लियर हो जाएं। ये मैं आपको बताऊंगा। एक छोटा सा तरीका देख लीजिए कैसे आपको ड्रग क्लासिफिकेशन को और आसान तरीके से याद करना है। यहां पर देखिएगा, आप ट्रिक यूज करना, हमेशा अपने हिसाब से ट्रिक बनाना। यहां पर बताया गया क्लासिफिकेशन ऑफ अमाइनो ग्लाइकोसाइड्स, तो इसे याद करने के लिए मैंने क्या ट्रिक बनाया बेसिकली अपने लिए। यहां पर मैंने देखा कि दो तरीके के अमाइनो ग्लाइकोसाइड होते हैं, एक होता है टॉपिकल जिससे टॉपिकल लेवल पर यूज कर रहे हैं, और दूसरा होता है सिस्टमिक जो अपन डायरेक्ट हमारे ब्लड सर्कुलेशन में जाकर मिल रहा है। अब हमने देखा कि यहाँ पर बहुत सारे ड्रग हैं, तो कैसे याद करें, एक ऐसा ट्रिक बनाएं जिससे टॉपिकल के भी ड्रग्स याद हो जाए और सिस्टमिक के भी ड्रग्स याद हो जाएं। तो क्या किया मैंने, टॉप ब्रांड के नए फोन से जीएसटी का स्नैप किया, ये मैंने ट्रिक बनाया। अब देखिए इसका मतलब क्या हो रहा है, टॉप ब्रांड बोला तो टॉप से क्या हो गया टॉपिकल, टॉप से क्या हो गया टॉपिकल। तो टॉप ब्रांड के जो एन और एफ आ रहा है उसमें एक एक ड्रग है, ठीक है, एन और एफ में एक एक ड्रग है। तो टॉप मतलब आ गया टॉपिकल, तो टॉप ब्रांड के जो एन एफ आ रहे हैं नया फोन, तो एन से हो गया नियोमाइसिन और एफ से हो गया फ्रेमिसिटिन, ठीक है। और उसके बाद क्या किया आपने, बाकी जितने उधर बच रहे हैं जीएसटी का स्नैप किया, वो जितने बच रहे हैं सबको डाल दो सिस्टेमिक में। अब यहाँ पर जीएसटी का एस एन ए पी सब एक एक के लिए स्टैंड करना, जीएसटी के, ठीक है, का एस एन ए पी यहाँ पर बस।
अब देखिएगा, अगर आपको ड्रग का नाम याद है तो जब भी आप लिखोगे ना, आपको क्लासिफिकेशन में सिर्फ और सिर्फ उसका स्टार्टिंग लेटर का ही जरूरत पड़ता है, उतने में हिंट हो जाता है। तो स्टार्टिंग ना अपने को मिल गया कि हाँ जीएसटी का इसने एसएनएपी किया, जेंटामिसिन, ठीक है, सिसोमिसिन, टोब्रामाइसिन, कानामाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, नेटिलमिसिन, एमिकासिन, पैरोमोमाइसिन, ये आपको ध्यान करना है। ये तो मैंने अपने हिसाब से बनाया, आप अपने हिसाब से अपने दोस्तों के ऊपर ट्रिक बना सकते हो, ऐसे कोई कोई सी चीजें आप कर सकते हैं, ठीक है। और GDC फ्लैश कार्ड्स भी आपको मिल जाएंगे GDC CLASSES APP पर, इसे जाकर देखना, सारी चीजें। आइवरमेक्टिन है, जैसे आइवरमेक्टिन के बारे में सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है, आपको इसके अलावा कहीं बाहर जाने का जरूरत ही नहीं है, यहीं पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए अगला सबसे इंपॉर्टेंट, सर एमसीक्यूज कहां से करना है? इतनी सारी चीजें हमने पढ़ ली, हमने मानकर चलो साल भर हमने पढ़ लिया, लेकिन जब एग्जिट एग्जाम का वहां एग्जाम हो रहा है, वहां पर हम Pharmacology के एमसीक्यू सॉल्व ही नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने साल भर से क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं कभी, एमसीक्यू हमने कभी किया ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ हमने थ्योरी पढ़ा है। तो जब एमसीक्यू नहीं करोगे तो एग्जाम वाले दिन आप फंस जाओगे। तो कैसे करना है कि एमसीक्यूज का प्रैक्टिस हो। सर कहां से इतने सारे क्वेश्चन लेकर आए कि हमारा हर एक टॉपिक क्लियर हो जाए विद द प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, कि अगर ऑप्शन ए सही है तो बी सी डी गलत क्यों है, हमें यह भी जानना है। चलिए आप सभी के क्वेश्चन का आंसर देता हूं, आपको कुछ नहीं करना है, इसी यूट्यूब चैनल पर आपको इस टेस्ट से जाकर ज्वाइन होना है, आपको इस एमसीक्यू सीरीज से जाकर ज्वाइन होना है। श्योर शॉट एमसीक्यू सीरीज चल रहा है स्पेशली आप सभी बच्चों के लिए डिप्लोमा इन फार्मेसी में, ठीक है। यहां पर कुल मिलाकर हमारा टारगेट है 15,000 प्लस एमसीक्यूज आपका प्रैक्टिस करवाना विथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। इसका शेड्यूल भी मैं आपको बताऊंगा। एक तारीख से ये क्लास स्टार्ट हो चुका है। यहां पर बात करते हैं, देखिएगा हर दिन आपको पांच क्लासेस देखने को मिल रही हैं। सुबह 11 बजे क्लास होता है, एक बजे, तीन बजे, पांच बजे। और इन चार क्लासेस में आपने जो भी पढ़े हैं, जो अलग-अलग सब्जेक्ट्स आपने जो पढ़े हैं यहाँ पर, उन सभी सब्जेक्ट्स के इन क्वेश्चंस यहाँ पर आपको रिवीजन के तौर पर रात को 10 बजे देखने को मिलेगा, मॉडल पेपर, यकीन मॉडल पेपर के नाम से। तो कुल मिलाकर एक दिन में पांच आपको यहाँ पर सब्जेक्ट्स करवाए जा रहे हैं, ठीक है। ये ध्यान में रखते हुए चलेंगे तो आपको ये जरूर से ज्वाइन करना ही है। कम से कम एक दिन में डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको मिल ही रहे हैं विद द प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, ठीक है। 130 क्वेश्चन यहाँ के हो गए, 80 क्वेश्चन ये 20-20 क्वेश्चन का रहेगा और उसके बाद रात में जो होगा 50 क्वेश्चन, तो कुल मिलाकर 130 क्वेश्चन विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन आपको हर दिन देखने को मिल रहा है free of cost GDC eTutor YouTube channel, same YouTube channel पर। बस आपको समय का ध्यान रखना है, इस टाइम पर जाकर जरूर से यहां पर ज्वाइन हो जाएं, ये जरूर से आपको मिलेगा। अगला अब सर टेस्ट कैसे देना है, ये तो आपने वीडियो के बारे में बता दिया। हम चाहते हैं कि सर ऑनलाइन टेस्ट दें, क्योंकि सीबीटी होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका एग्जिट एग्जामिनेशन, तो वहां पर आपको क्या करना रहेगा, क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है। तो आपको मैं बता देना चाहता हूं कुल मिलाकर 7000 से 8000 क्वेश्चन इस स्पेशल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन किया गया है, ऐड किया गया है, जिसमें आपको ऐड होने के लिए बिल्कुल भी फीस पे करने की जरूरत नहीं है, आप आसानी से यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। आपको सिंपली एक स्टेप फॉलो करना है, GDC CLASSES APP download करना है, उसके बाद आपको बैचेस सेक्शन में जाना है, प्लस आइकॉन पर क्लिक करना है और बैच कोड अप्लाई करना है dpee। आप जाकर इस बैच से ज्वाइन हो सकते हैं, जहां पर हर दिन आपको यहां पर 30 MCQs with the proper explanation मिलेगा, जिसमें 102 टॉपिक वाइज हैं, 13 एग्जिट एग्जाम बूस्टर टेस्ट है, 32 सब्जेक्ट वाइज हैं और ध्यान रखेंगे 23 मॉडल पेपर ये भी बनाया गया है। तो आपको इसके लिए किसी तरीके का चार्जेस नहीं पे करना है, बस आपको इस बैच से ज्वाइन होना है और हर दिन आपको यहाँ पर टेस्ट देना है। ठीक है, आपका स्टडी का प्लान क्या होना चाहिए, जो मैंने आपको बोला था एक पर्टिकुलर शेड्यूल आपका क्या होना चाहिए, तो आपको रेगुलर अटेंड करना है लाइव क्लासेस, उसके बाद आपको उनके डीपीपी भी सॉल्व करने हैं, डीपीपी मैं आपको आगे बताऊंगा, और उसके बाद लाइव डिस्कशन करेंगे एमसीक्यूज का हर दिन। ये अगर मैं कोर्स की मैं बात करता हूं तो कोर्स में जो हमारा कोर्स है एग्जिट एग्जाम का क्रैश कोर्स, उसमें स्टूडेंट्स को यही पैटर्न में पढ़ाया जाता है। पहले उनका लाइव क्लास होता है, फिर उनके बाद उनको डीपीपी सॉल्व करवाया जाता है। हर दिन जिस टॉपिक को आपने पढ़ा उसके DPP daily practice paper MCQ आपको सॉल्व करने हैं, और उसके बाद अगले दिन उसके क्वेश्चंस भी अपन डिस्कस करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे तभी जाकर चीजें आपके दिमाग में बैठेंगी। और हर 15 दिन जब भी क्लास का 15 दिन कंप्लीट होगा तो वहां पर ऑल सब्जेक्ट्स का एक क्लास टेस्ट भी यहां पर आपको देखने को मिल रहा है। रिवीजन एंड डाउट क्लासेस, जहां पर आपको रिवीजन की जरूरत है वहां रिवाइज होगा, जहां पर आपको डाउट हो रहा है डाउट सॉल्विंग क्लासेस भी यहां पर हैं, और dpee के टेस्ट सीरीज भी आपको यहां पर 15,000 प्लस एमसीक्यूज के साथ इस कोर्स में देखने को मिल जाएगा। तो आप सिंपली जाकर GDC CLASSES APP से इस कोर्स में जाकर एनरोल हो सकते हैं। अभी आपको बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में मिल जाएगा, बस आपको एक कूपन कोड अप्लाई करना है dpee five hundred। अब जाकर आप इस बैच से ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ से आपको टू थाउजेंड रुपीज़ में ये कोर्स मिल जाएगा। और अगर आप आजकल में इसे परचेस करते हैं तो यहाँ पर आपके साथ बेनिफिट ये होगा, ये दो किताबें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपके एड्रेस में भेज दी जाएंगी, जहां से आप इन किताबों को पढ़कर और अच्छे तरीके से अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आई होप सो ये आपको हेल्प करेगा, और अपने फ्रेंड्स तक भी इसे जरूर से शेयर करना, उन्हें भी बताना कि Pharmacology को कैसे पढ़ें आसान तरीके से। चलिए, ऑल द बेस्ट आप सभी को, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you all.